दोस्तों, नए इनकम टैक्स पोर्टल के जो टेक्निकल ग्लिचेस हैं वो अभी तक रिजॉल्व नहीं हुए हैं। ये पूरी की पूरी लिस्ट है जिन जो आपको इनकम टैक्स पोर्टल के अंदर टेक्निकल ग्लिचेस फेस कर रही हैं, वो सारी पूरी लिस्ट जो है वो भेजी गई है मिनिस्ट्री के पास। इसी के साथ साथ जो टेक्निकल प्रॉब्लम्स हैं इनको देखते हुए अभी इनकम टैक्स के अंदर काफ़ी सारी डेट्स एक्सटेंड की गई हैं। वो डेट एक्सटेंशन की जो लिस्ट है ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे जो पूरे परेशानियाँ हैं टेक्निकल ग्लिचेस को लेकर के वो मेंशन की गई है कि नया पोर्टल जो है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है। ITR भी है जो हमारी प्रीवियस एंड करंट ईयर की जो एक्नॉलेजमेंट है वो हम डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं नए पोर्टल पर। ई वेरिफिकेशन जो है वो फंक्शनिंग नहीं है। बैंक अकाउंट वैलिडेशन की काफ़ी सारी क्वेरीज आती हैं कि बैंक वैलिडेट नहीं हो पा रहे, अपडेट करने में काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो ये सारी परेशानियाँ तो दोस्तों नए पोर्टल पर आ रही हैं। Forgot password option is not working and refund reissue request are not showing in the portal. ये सभी प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे होंगे अगर आप पोर्टल को यूज़ कर रहे हैं तो। इवन दो जो ड्यू डेट है फाइलिंग की वो एक्सटेंड की गई थी, जो कि नॉन ऑडिट केसेस में इकतीस जुलाई से एक्सटेंड कर दी गई थी तीस दिसंबर तक, नोटिफिकेशन भी आ गई थी, बट स्टिल जो पोर्टल है वो लेट फ़ी चार्ज कर रहा था। अभी काफ़ी सारी रिटर्न्स लेट फ़ी के साथ फाइल भी हो गई होंगी क्योंकि लेट फ़ी अपडेट ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पर दिया था, लेकिन हो सकता है कि कईयों ने रिफंड विद लेट फ़ी उसको फाइल कर दिया हो। तो इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है। सबसे ज़्यादा जो क्वेरीज आ रही थी वो आ रही थी calculation on payment of advance tax under section 234 B and C को लेकर is wrongly getting reflected in the portal. ये प्रॉब्लम भी आ रही थी, इससे रिलेटेड क्वेरीज भी रिसीव हुई थी। Also new registration can not be done in the new e filing portal despite despite the infinite number of attempts के बाद भी। तो ये सारी परेशानियां तो पोर्टल पर बनी ही हुई हैं। इसके अलावा काफ़ी सारी ड्यू डेट्स को एक्सटेंड कर दिया गया है, ये कह करके कि टैक्स पेयर्स के द्वारा जो परेशानियां फेस की जा रही हैं उनको ध्यान में रखते हुए ये ड्यू डेट्स एक्सटेंड हुई हैं। ये जो ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर भी कर चुकी हूँ। अब यहाँ पे आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप रीट्वीट कीजिए in case if you think कि जो ITR FILING की डेट है वो भी इकतीस दिसंबर तक एक्सटेंड होनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि ITR FILING की डेट भी एक्सटेंड होनी चाहिए, क्योंकि जिस तरह से पोर्टल के हालात हैं उनको देख करके लग रहा है कि ITR FILING की डेट फर्दर एक्सटेंड की जाएगी, एंड if you think कि ये डेट जल्दी फर्दर EXTENSION की अनाउंसमेंट हो जानी चाहिए तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा, रीट्वीट कीजिएगा। इसका लिंक मैं आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा रीट्वीट कीजिएगा और अपने सजेशंस ज़रूर दीजिएगा।